जो कहा था फिल्म एक्ट्रेस ऐश्वर्या राय से आज जो प्रवर्तन निदेशालय ने करीब साढ़े सात घंटे तक पूछताछ की है, वो क्या था? पूछताछ में पनामा पेपर लीक मामले से जुड़ा हुआ है पूरा का पूरा सिलसिला। 2016 और 17 में पनामा पेपर लीक हुआ था, जिसमें ऐश्वर्या राय, उनके ससुर अमिताभ बच्चन का नाम आया था। ऐश्वर्या राय से ईडी ने पहले भी दो बार पूछताछ के लिए समन जारी किया था, लेकिन दोनों ही बार वो पेश नहीं हुई। उन्हें पेश होने की तीसरी तारीख आज की दी गई। सूत्रों के मुताबिक ऐश्वर्या आज भी नहीं आना चाहती थी, लेकिन ईडी की तरफ से जोर दिए जाने के बाद आखिरकार वो दिल्ली के ईडी दफ्तर में पेश हुई। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ऐश्वर्या राय से ईडी ये जानना चाहता है कि साल 2012 में उन्होंने अपने पति अभिषेक बच्चन को लाखों पाउंड की जो रकम भेजी थी उसका सोर्स क्या था। ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स में एक कंपनी में बतौर डायरेक्टर रहने को लेकर भी उनसे सवाल पूछे गए। ओम प्रकाश तिवारी मेरे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जरा उनका रुख करते हैं। ओम प्रकाश, और वो कौन सी बातें थी जिनके जवाब तलाशने की कोशिश ईडी ईडी के इन अधिकारियों की तरफ से हुई है और जवाब निकल कर क्या आया?
देखिए रूबिका, ईडी इनसे जानना चाहता था कि मार्च 2012 में इन्होंने अपने पति अभिषेक बच्चन को सवा लाख पाउंड की रकम भेजी थी। ईडी इस बात पे हैरान था कि एक छत के नीचे एक पते पर रहने वाले शख्स ने, जो पति पत्नी है आपस में, वो एक दूसरे को विदेशी मुद्रा क्यों दे भेज रहे हैं, जबकि नियम ये कहता है कि अगर आप भारत में एक ही छत के नीचे रहते हैं, पति पत्नी हैं और विदेशी मुद्रा इतने बड़े पैमाने पर देना चाहते हैं तो नहीं दे सकते, उसके लिए आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की परमिशन लेनी पड़ेगी। तो इनसे पूछा गया क्या आपने वो परमिशन ली थी, आपने आरबीआई से परमिशन लेके पैसा दिया था, ये पैसा आपने कैसे दिया था, इस पैसे का सोर्स क्या था, ये पैसा आपके पास से आया कहां से था। ऐश्वर्या राय बच्चन सूत्रों के मुताबिक उन्होंने इस बात को माना है कि उन्होंने इसके लिए आरबीआई से परमिशन नहीं ली थी। सूत्रों का कहना है उन्होंने ये भी कहा कि उनको उन्हें नियम कानूनों के बारे में बहुत ज्यादा जानकारी नहीं थी। इसके अलावा वो एक कंपनी में बतौर डायरेक्टर थी। साल दो हज़ार पंद्रह, पाँच, साल 2005 में इस कंपनी में उन्हें उनको डायरेक्टरशिप से हटाकर उनको शेयर होल्डर दिखा, दिखा दिया गया।
हम्म।
तो उनसे पूछा गया कि जो कंपनी में उनको डायरेक्टर से सीधे शेयर होल्डर कर दिया गया तो उससे उनको क्या फायदा पहुंचा, उस कंपनी को बनाने के लिए पैसे कहां से आए थे और आखिर कंपनी का पैसा गया कहां। ये तमाम ऐसे सवालात थे जिसके बारे में ऐश्वर्या राय बच्चन से लगातार साढ़े छह घंटे से ज्यादा पूछताछ की गई। मैं आपको बता दूं रूपिका कि कई सवाल ऐसे थे जिनके बारे में ऐश्वर्या राय ने कहा कि इसके बारे में उन्हें ध्यान नहीं है और वो अपने खाते और दस्तावेज देखकर बता सकती हैं, अपने सीए से भी उन्हें पूछना पड़ेगा। इस पर उनसे कहा गया जिन जो खाते दस्तावेज की बात वो कर रही हैं वो तमाम दस्तावेज वो प्रवर्तन निदेशालय को बहुत जल्दी लाकर जमा करा दें या अपने वकील की मार्फत भेज दें।
अब प्रवर्तन निदेशालय जो उन्होंने बयान दिए हैं उनका आकलन कर रहा है और उसमें अगर जरूरत समझेगा तो एक बार फिर ऐश्वर्या राय बच्चन को पूछताछ के लिए बुलाया जा सकता है।
हम्म हम्म।
रूबिका।
ओम प्रकाश तिवारी, सारी डिटेल्स हम तक पहुंचाने के लिए, दर्शकों तक पहुंचाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ओम प्रकाश तिवारी ये बता रहे हैं कि अधिकारियों ने साढ़े सात घंटे तक पूछताछ की, पूछताछ खत्म हो गई है। अब वो जो जवाब दे चुकी हैं उनको एक बार फिर से क्रॉस चेक किया जाएगा और ज़रूरत पड़ी तो दोबारा पूछताछ के लिए समन जारी किया जा सकता है।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।